भगवान कृष्ण भी कहें कि देव द्विज गुरु प्रज्ञा नाम, देव द्विज गुरु प्रज्ञा नाम, इतना ही हम कह रहे हैं। जहां मिले प्रणाम करो, झुको। देव जिनमें दिव्य शक्तियां आ गई हो। देवता शब्द का नाम अर्थ होता है उज्जवल, प्रकाश, तेजोमय, वैराग्यमय। तो जहां ऐसे व्यक्ति को देखो देवमय, देवयुक्त, उसे प्रणाम करो, पूछो मत जात भाई का खानदान क्या है, नहीं। देव द्विज गुरु प्रज्ञा नाम कहते हैं। द्विज जिसका दोबारा जन्म हो गया है। दोबारा जन्म कब होता है? एक बार मां बाप से जन्म होता है, दूसरा जब गुरु से दीक्षा लेता है तब जन्म होता है, उसे द्विज कहा जाता है। अंग्रेजी में रिवर्थ कहते हैं। जैसे देखता है अमावस्या के बाद जो चंद्रमा निकलता है उसे दूज का चांद कहते हैं। दूज के चांद को हिंदू मुसलमान सब प्रणाम करता है। तो द्विज उसे ही कहते हैं जो गुरु से साधना ले लेता है, दीक्षा ले लेता है, उसका दोबारा जन्म होता है। जन्म जाते च शूद्र, जन्म जाते सब शूद्र है। संस्कार उचित द्विज, जो संस्कार गुरु से प्राप्त करता है वह द्विज बनता है, दोबारा जन्म होता है। ईसा मसीह भी कहे हैं कि जब तक से तुम्हारा रीवर्थ नहीं होता है तब तक से परमात्मा के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकते हो। परमात्मा के राज्य में प्रवेश करने के लिए आपको का रीवर्थ हो लेना ही जरूरी है। इसलिए भगवान कृष्ण कहते हैं अर्जुन से, देव द्विज गुरु प्रज्ञा नाम। अब गुरु, तीसरा शब्द आता है गुरु। जिसको तुमने गुरु मान लिया है उसमें दोष मत देखो, जहां दिखाई पड़ते हैं प्रणाम करो, निवेदन करो। अब तुम कहे कि मेरे गुरु नहीं हैं, उनके गुरु हैं। <laughs> यहां पर तुम्हारे और गुरु को नहीं कहा गया है। जो गुरु बन गया है बन गया है, उसे प्रणाम कर लो, कोई हर्ज है? <laughs> किसी का तो गुरु है ना, उसे तुमको प्रणाम करने में तुम्हारी कोई क्षति नहीं हो रही है। हम लोग क्या करते हैं, अपने गुरु का पूजा करेंगे, दूसरे गुरु गाली दे देंगे, ढेला मार देंगे, पत्थर माराएंगे। <laughs> यह नहीं कहा गया। हम लोग धर्म में भी फंस गए हैं अपने अपने संप्रदाय में।
प्रज्ञा नाम कहते हैं जो प्रज्ञा को उपलब्ध हो गया, ज्ञान को उपलब्ध हो गया, ध्यान को उपलब्ध हो गया, परमात्मा को उपलब्ध हो गया, उसे क्या पूछ रहे हो? जात न पूछो साधु का पूछ लो ज्ञान, मोल करो तलवार का रहन दो म्यान। म्यान तो पीछे से अपने मिल जाता है। तो जो प्रज्ञा नाम है उस प्रज्ञा को कहते हैं कि पूजा करो, प्रणाम करो। इसी बात को रामायण के नवधा भक्ति में भी कहा गया है। क्या कहा गया? शीश नवाही सुर गुरु द्विज देखी, प्रीत सहित करि विनय विशेखी। तो सुना होगा नवधा भक्ति में, शीश नवाही सुर, सुर गुरु द्विज देखी। शीश झुका दो, सुर गुरु द्विज। रामायण में तुलसीदास भी कहते हैं, जहां भी देवताओं को देखो, देवता का मतलब तक समझो कि कोई आकाश से उतर आएगा, तुम्हारे ही बीच ही बहुत लोग दिव्य शक्तियों से युक्त हैं, वे देवमय हैं, जिनकी कालिमा धुल गई है, देवमय। तो जहां भी तुम देखो सुर गुरु द्विज, कहते हैं तुलसीदास भी, वहां शीश झुका दो। तर्क वितर्क क्या किया है? जब शीश झुकाता है तुम तो वह तुमको, उसे तुमको कुछ मिलता है। प्राप्त करने के लिए शीश झुकाना पड़ेगा ना। जाड़ा के दिन में मिट्टी का बर्तन में घड़ा में पानी रखता है ना, उसके ऊपर भी एक कटोरी रखता है ढकने के लिए, रखता है कि नहीं? आप लोग क्या कहता है कटोरी ढक्कन। तो जो भी आता था पात्र, वह जो है उसके नीचे आता था, कटोरी लोग हटाते थे, पानी ठंडा गर्मी के दिन में उठा पी लेते थे। वो ढक्कन भी एक दिन कहा कि अरे भाई जो भी आता है आप तुरंत पानी से भर देते हो, ठंडा दे देते हो, और हम आपके यहाँ ऊपर तो हैं, बहुत दिनों से बैठे हैं, लेकिन हमको तो एक बूंद पानी नहीं मिला। <laughs> तो कहा कि तुम्हारे साथ यही दिक्कत है, तू सिर के ऊपर बैठा है, यदि तुम नीचे कुछ प्राप्त करने के लिए आपको नीचे आना पड़ेगा ना, झुकना पड़ेगा ना। तुलसीदास जी सारा वही कर रहे हैं, शीश नवाम ही सुर गुरु द्विज देखी, सुर गुरु द्विज। जब तक से शीश नहीं नवाएगा, झुकेगा नहीं, कुछ नहीं प्राप्त होगा। भले तू कपार ठोक आएगा, कुछ तरक कर आएगा, कुछ कुतर्क कर आएगा, मिलेगा कुछ नहीं।